एक जून को पंजाब में लोकसभा चुनाव होने जा रहे हैं। इस लोकसभा चुनाव से पहले अगर पंजाब की बात की जाए तो जालंधर और बठिंडा एक ऐसी सीटों में से सीट्स मानी जा रही हैं। तेरह सीटों में से दो एक ऐसी अहम सीटें हैं जिसको सबसे हॉट सीट के रूप में देखा जा रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए बहुत ही सीनियर जर्नलिस्ट मौजूद हैं बाजवा सर, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि पंजाब की जो ये तेरह सीटें हैं किस तरीके से इंपॉर्टेंट है और बठिंडा और जालंधर क्यों खास सीट जो है इस समय सबसे ज़्यादा बनी हुई है और इन दो सीटों के ऊपर ही ज़्यादा चर्चा क्यों हो रही है। बाजवा सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। लोकसभा चुनाव है एक जून को, तेरह सीटें हैं, किस तरीके से आप देखते हैं, कितनी अहम सीटें हैं, जालंधर और बठिंडा का जिक्र ज़्यादा क्यों किया जा रहा है?
<clears throat> जालंधर तो इसलिए किया जा रहा है क्योंकि पिछले कुछ समय से लगातार बाई इलेक्शन में सत्तारूढ़ पार्टी मान सरकार का वहाँ उम्मीदवार जीतना सुशील रिंकू का, सुशील रिंकू का टिकट मिलने के बावजूद वहाँ दूसरी पार्टी में चले जाना और वहाँ पर उन्होंने बाकायदा उनको उम्मीदवार बना दिया के अब अकाली दल, कांग्रेस, बीजेपी, ये जो गठबंधन के तौर पर से सीट लड़ती थी अब अलग अलग से लड़ रही सभी।
हम्म। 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 हम्म।
इसलिए अब जो सुशील रिंकू की बात करें, पवन टीनू की बात करें, महिंदर सिंह केपी की बात करें और चरणजीत चन्नी की बात करें, अब चन्नी जो है बेसिकली देखा जाए तो पूर्व सीएम होने के नाते और सुशील रिंकू का मौजूदा सांसद होने के बावजूद बीजेपी में जाना, पवन टीनू का, का उसमें आम आदमी पार्टी से हाथ मिलाकर उसमें उम्मीदवार बनना और वहां पर अकाली दल ने भी जो है महिंदर सिंह केपी को यस्टरडे कल को उतार दिया था उसमें आके।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अब ये इसलिए बहुत है क्योंकि वहां पर एक जो हमेशा ही जो जालंधर रिजर्व सीट है उन्नीस सौ बवंजा के बाद लगातार वहां पर देखा जाए पहले कांग्रेस, कांग्रेस फिर बीजेपी, और अब हालात ये है कि चारों दल जो है ना, चाहे इंडिया तौर पे गठबंधन होगा, आम आदमी पार्टी का कांग्रेस का होगा, लेकिन यहाँ पर अलग अलग से उम्मीदवार वो, वो चल रहे हैं इसमें।
हम्म। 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 हम्म।
अब हमने अब रिजल्ट इतना इंटरेस्टिंग होगा, हालांकि अपर एंड कौन होगा इस पर हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन मुकाबला मुझे जो लग रहा है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का मुख्य तौर पे वहां पर जो होने जा रहा है, जो लग रहा है अभी आके इनिशियल स्टेज पे आ गई, अभी दस दिन बाद क्या होगा, हमारा तो आखिरी चरण में हमारा चुनाव है, इसलिए मुझे ये तो एक सेकंड जो है हॉट सीट जो है कल हरसिमरत कौर बादल का वहां पर आना और दूसरी बार सांसद क्योंकि बादल परिवार की साख की बात खड़ी हुई है।
हम्म। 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 हम्म।
ये बात देखिए कि वहां पर गुरमीत सिंह खुड्डियां चुनाव लड़ रहे हैं, लंबी से विधायक हैं, कैबिनेट मंत्री हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अगर वो मैं बात अगर मगर की करूं, अगर वो सीट निकाल लेते हैं, आप निकाल लेती है, तो आम आदमी अकाली दल के लिए वो जो उनकी पुरानी सीट जो लंबी थी, जद्दी सीट को वहां पर हासिल करने के लिए जद्दोजहद करने, मतलब कि उनके लिए चुनाव पे चुनाव ही होंगे इसमें आके।
हम्म। जद्दी सीट है। हम्म। हम्म।
अगर वो हार जाते हैं तब भी उनके लिए बहुत बड़ी होगा उसमें, जीते तब भी, मतलब कहने का मतलब वहां पर तकरीबन इसके बावजूद जो उनके टकसाली नेता था जो सिकंदर सिंह मलूका, उनकी बहू जो है परमपाल कौर, वो चुनाव में वो आ गए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसी तरह से अगर जीत महिंदर सिद्धू भी जो है वो भी बेसिकली लोकल वहाँ पर रहने वाले हैं, जो, जो जिनको कांग्रेस ने टिकट दिया है।
आप हाँ। हाँ।
तो वहाँ देखिए ना, राजा वड़िंग की, अमृतसर वड़िंग को वहाँ से टिकट मिली थी, तैयारी शुरू कर दी है।
हम्म। हम्म।
लेकिन मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं, अ, जो ऐसे दल भी हैं, अ, अकाली दल के लिए इंटरनल गुटबाजी का होना, मलूका के परिवार का मैदान में उतरना, चुनाव मैदान में उतरना, अमृता वड़िंग को टिकट ना मिलना और जीत महिंदर सिद्धू को टिकट मिल जाना, तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये जो है वो आपस में जोड़ तोड़ तो लगेगा।
हम्म। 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 जोड़ तोड़।
लेकिन इस बार जो है चार चार दल, मतलब कि चार तरफ से जिनका जो मुकाबला होगा, अब वो जो देखना पड़े कार्टर वोट जिसकी ज़्यादा मजबूत होगी, जो कार्टर वोट होगा, अब तो उसी पे डिपेंड करता है।
हम्म। आपको नहीं लगता कि बठिंडा सीट का हम सब जिक्र करते हैं, कहीं ना कहीं अकाली दल, चाहे अब पार्टियों के नाम बदल गए लेकिन कैंडिडेट अकाली दल से ही निकले हुए हैं। कहा जा सकता है कि नाम तो वही है, बेशक पार्टियाँ बदल गई हैं। तो अब काडर वोट की जब बात होती है तो अकाली दल का काडर लंबे समय पंजाब में रहा, पंथक वोट उनकी रही है, जिस तरीके से उन्होंने एक लंबे, हालाँकि अब सत्ता में नहीं है, पिछले लंबे समय सत्ता से वो बाहर हैं, लेकिन काडर वोट की जब हम बात करते हैं, चारों का अगर नाम जिक्र किया जाए, चाहे खुडिया का पुराना अगर हम बैकग्राउंड देख अकाली दल परिवार से रहा है, इधर उनकी मलूका जी की जो नूह है, बहू है, उनकी भी बात की जाए, और वहीं हरसिमरत का बदल, हाँ, तो सबका कहीं ना कहीं अकाली दल कनेक्शन है।
हाँ, अकाली दल परिवार से उसके फादर, उसके पिताजी, बहू है, नूह है, जीत महिंदर सिद्धू।
चेहरे बदल गए हैं, चेहरे वही हैं, पार्टियाँ बदल गई हैं।
देखिए, बात आपने बड़ी इंटरेस्टिंग है, लेकिन बात है कि भी बात कार्टर वोट की है, सबकी टिकी हुई है, जो अकाली दल के साथ जो है ना, ये देखिए कि लोग बदलाव के लिए आए थे।
हम्म। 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 हम्म।
अब दोस्त, अब जो ये इनके उम्मीदवार हैं वो खुडियाँ के साथ डिफरेंट है, क्योंकि अपने पिताजी की जो पुरानी रेपुटेशन थी उनकी वो मदद उनको मिलेगी, खुद की वो खुद जो है वो पर्सनली उनकी जो वोट है, जो लोग मानते भी हैं, कहते भी हैं, उनका स्वभाव जैसा कि वो है।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
तीसरा जो है वो अकाली दल से आके आम आदमी पार्टी में और एमएलए बने और मंत्री बन गए।
हम्म। हम्म।
अब बात तो चाहे वो एक दल से निकले हैं, तो बात देखिए कि भी आप परमपाल कौर कल कहीं बात करी थी आके कहीं वो, तो वो अकाली दल को ज़्यादा कोस रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो कहती हैं कि अगर मुझे अकाली दल टिकट देता तो भी ना जाती, जबकि उनके ससुर जी सिकंदर सिंह मलूका जी वहाँ से उन्होंने वो बने, वहाँ मंत्री बने और बाकायदा उन्होंने जो अपनी पूरी टकसाली नेताओं के तौर पर हुआ।
नाम रहा उनका। हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
वो ठीक है, नाराजगी अपनी जगह है, वो परिवार अपनी जगह है। अब वो वही बात आ जाएगी, परिवार आप देख लीजिए कुछ भी है तो वो चल ही रहा उसमें आके।
चल रहा है। हाँ। हम्म।
मेरे ख्याल से इस बार जो है, चाहे अकाली दल का परिवार के सभी एक मतलब कि वहां से निकले होंगे, लेकिन इस बार चुनौतियां सबके लिए बराबर हैं।
हम्म। हम्म। बराबर हैं। हमने दो सीट का जिक्र किया, अगर ऑल ओवर तेरह सीटों का जिक्र किया जाए तो आपको क्या लगता है इस बार पंजाब में क्या अभी एक्चुअल सिनेरियो है? क्योंकि कहीं ना कहीं अब पहले ऐसा नहीं था, पहली बार चार चौतरफा अब चुनाव है लोकसभा का पंजाब में होने जा रहा है। इस बार पिक्चर बदली है? आप तो कितने लंबे समय से।
कलीन, मैं अपनी, मेरे अपनी जो छब्बीस सताईस साल की पत्रकारिता में मैंने कभी दल बदलू इतने देखे नहीं, और ऐसे भी नहीं देखे टिकट से ना मिलना नाराज होकर जाते देखे थे, लेकिन टिकट मिलने के बावजूद जा रहे हैं तो वो अपॉर्चुनिस्ट।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ। क्या कारण मानते हैं? क्या कारण मानते हैं?
एक तो देखिए कुछ बातें ऐसी हैं कि ये जो नई जनरेशन है वो सत्तारूढ़ पावर में रहना चाहती है, और आप देखिए ध्यान से इनकी जो फैमिली बैकग्राउंड है कहीं ना कहीं वो चाहती हैं कि वो <clears throat> किसी न किसी रूप में ऐसी पोजीशन में रहें जिनकी उनकी गुडविल बनी रहे, जहाँ लोगों से राब्ता रहे वो करने के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे लग रहा कोई पीछे रहने को तैयार नहीं है।
हम्म।
और ये देखिए, इसमें देखिए कि भी अगर बीजेपी ज्वाइन कर रहा है, कोई कांग्रेस पार्टी में जा रहा है, महिंदर सिंह केपी जो जिसकी आप पहले सीट की बात कर रहे थे आके, वो पीपीसीसी का अध्यक्ष रहा है।
हम्म। हम्म।
दर्शन सिंह केपी, उनके फादर बड़े अच्छी रेपुटेशन थी, आतंकवादियों के वो हाथों वो मारे गए थे उनमें, और उनके बाद इनकी खुद की रेपुटेशन अच्छी थी आके, एजुकेशन मिनिस्टर रहे हैं, सरदार बेअंत सिंह की सरकार में रहे हैं।
हाँ, दशकों तक। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आ, आ, वो अब क्या हो गया कि एक बात आ गई कि जो उनको पुरानी कद्दावर के नेता टकसाली कांग्रेसी होने के नाते जो मिलना चाहिए था उनको नहीं मिला, और उन्होंने वहां पर बेहतर समझा जाने के लिए।
सत्ता का लोभ कह सकते हैं इसको? हम्म। सर, आप क्या समझते हैं, ये चीज़ों पार्टियों में ऐसी चीज़ें बनती जा रही हैं, ऐसे अंदर चीज़ें होती जा रही हैं कि ये मजबूर हो रहे हैं, सत्ता का लोभ कहेंगे इसको, किस तरीके से आप इसको देखते हैं और लोगों में क्या इसका इम्पैक्ट जाएगा? जहां आज हम उसके लिए प्रचार कर रहे हैं, हम आके उसी की बुराई कर रहे हैं, लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट करेंगे?
आप मानोगे एक पंजाब में ऐसा सांसद था,
हम्म।
वो कई बार बस से जाता था, वहाँ पुरानी बात कर रहा हूँ, और उसके बाद वो अपने घर से किसी अपने ड्राइवर के घर में रहता था, और उसकी डेथ भी पार्लियामेंट में हाउस में हुई।
हम्म। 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 हम्म।
और जब उसका थैला देखा गया तो उसमें थैला देखा, उसमें दो सूखी रोटी, अचार और दो कागज मिले।
हाँ, पेट निकल रहा था। हाँ। हाँ। हाँ।
ऐसे सांसद भी पंजाब में आए थे, लेकिन अब वो अपॉर्चुनिस्ट है कोई, वो देखा जाए एक ही बात हुई है, अगर थोड़ा बहुत अब तो डैमेज कंट्रोल उसको बोलते हैं, जो कोई डैमेज करने के बाद थोड़ा सा कंट्रोल है, ये तो डैमेज, ये तो टिकट मिलने के बाद भी जा रहे हैं, तो ये डैमेज नहीं है, बेसिकली अपॉर्चुनिस्टी जो है लोग ज़्यादा अपनी सत्तारूढ़ लाभ देखने के लिए कर लो है।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। पीछे हो जाएगा। हाँ। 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 हम्म।
चब्बेवाल जी को क्या दिक्कत थी कांग्रेस पार्टी से, लेकिन वो चले गए अचानक।
हम्म। वो जो हाँ। हम्म हम्म।
जब चले गए तो इट मीन्स मुझे जैसे लग रहा है कि कहीं ना कहीं तो कोई ना कोई तो खामी किसी में किसी में रही होगी आके, या मजबूरियां रही होंगी, तभी वो बात बनी है।
हाँ। तभी वो गए। हम्म।
मुझे लग रहा है कि अब जो धीरे धीरे जो है वो सत्ता जो पार्टियों का जो है ना, जो इंटरनल पेशेंस लेवल है, वो मुझे लग रहा है कि बहुत ही कम होता जा रहा है।
हम्म। वो खत्म हो। कारण क्या है इसका?
कारण ये है कि भी लोग चाहते हैं कि रातों रात ही स्टार बन जाएं, रातों रात ही हमें ऐसी पोजीशन मिल जाए, हम लोग हमारे पीछे भी आए।
हम्म।
चलो लोग राजनेताओं के पीछे तो दुनिया रहती है जी, पंजाब की जनता, लेकिन आप देखिए ना जी, इतनी बड़ी चलना सांसद वो उसमें चीफ मिनिस्टर बना और सिमरजीत सिंह मान को संगरूर से जिता दिया।
हम्म। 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 हम्म।
और ऐसी देखो बात, सन्नी देओल आए थे वहां पर गुरदासपुर में, बाद में नहीं आए, ऋषि खन्ना आया कि जी।
यानी जनता कुछ भी कर सकती है।
जनता जनार्दन है वो।
हम्म।
देखिए इस बार ऐसा होगा, क्लीन स्वीप तो कहीं नहीं है।
हाँ।
पहली प्राथमिकता के तो देखा जाए अगर क्लीन स्वीप तो नहीं है ये।
सिनेरियो तो डिफरेंट है। हाँ। हाँ।
अगर कोई पार्टियां कहती हैं ठीक है, पॉलिटिकल बयान देना उनकी मजबूरी हो सकती है, जमीनी हकीकत तो यही है।
हम्म। हम्म। ठीक है sir, thank you so much. तो ये थे हमारे साथ बड़े सीनियर ही पत्रकार जिन्होंने कई चीज़ें आपके सामने रखी। उन्होंने बताया कि अब पिक्चर बदल चुकी है। पहले एक समय होता था कि पार्टियां लंबे समय तक, लेकिन जिस तरीके से इस बार पंजाब में देखने को मिला कि जो अपनी पार्टियों में दशकों तक रहे, बड़े बड़े उनको अहदे मिले, उन्होंने भी पार्टियों में, विपक्षी पार्टियों में जाके शामिल हुए। और इस बार के जो लोकसभा चुनाव पंजाब में होने जा रहे हैं वो बहुत ही अलग किस्म के और बहुत ही डिफरेंट होंगे। कैमरामैन अलजिंदर के साथ चंडीगढ़ से टीवी नाइन के लिए अमनप्रीत कौर।